यदि आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी दबाना ना भूलें वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, खबर पर जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कभी कभी ऐसी खबर सामने आती है जिसमें भिखारी अचानक से अमीर निकल जाता है तो कभी किसी की लॉटरी निकल जाती है। ऐसा ही एक मामला सामने आया है जिसमें सब्जी विक्रेता रातों रात उस पर्ची से रईस करोड़पति बन गया, जिसे उसने खुद कूड़ेदान में फेंक दिया था। दरअसल मामला कोलकाता का है। यहाँ ठेले पर एक सब्जी बेचने वाले ने उस टिकट पर एक करोड़ का इनाम जीत लिया, जिसे उसने कूड़े में फेंक दिया था। हुआ यह कि उसने लॉटरी के कुछ टिकट खरीदे थे। इसके बाद उसका लॉटरी में इनाम भी निकल आया, लेकिन उसको लगा कि वह इनाम नहीं जीत पाया। इसके बाद उसने अपने टिकट कूड़ेदान में फेंक दिए, लेकिन बाद में उसे जानकारी मिली कि उसे एक टिकट पर एक करोड़ रुपए का इनाम मिला है। सब्जी बेचने वाले का नाम सादिक है और वह कोलकाता के दमदम इलाके में ठेले पर सब्जी बेचता है। सादिक ने अपनी पत्नी के साथ नए साल के एक दिन पहले लॉटरी के पाँच टिकट खरीदे थे। दो जनवरी को लॉटरी के इनामों का ऐलान हुआ तो उसे बताया गया कि इनाम नहीं मिला है। सादिक ने इसके बाद अपना टिकट कूड़ेदान में फेंक दिया, लेकिन अगले दिन सादिक को जिन्होंने लॉटरी बेचा था, उन्हीं दोस्तों ने बताया कि उसे एक करोड़ का इनाम मिला है। इसके बाद सादिक की खुशी का ठिकाना नहीं हुआ। धन्यवाद।